नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में। अ, दोस्तों आज के इस वीडियो में अपन दो तीन जो आपके फ्यू क्वेश्चंस है जो बार बार अराइज होते हैं कमेंट बॉक्स में दोस्तों, उस पर बात करने वाले हैं। सबसे पहला, क्या RRB JE exam date दोस्तों सच में पोस्टपोन हो चुकी है? क्या एग्जैक्ट एग्ज़ाम डेट अभी तक कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं आया है? और दोस्तों एग्ज़ाम के लिए कितने डेज़ बाकी है? वन बाय वन दोस्तों अपन सभी ये जो क्वेश्चन है इस पे बात करेंगे और आ, मैं कोशिश करूंगा कि आपके सभी जितने भी डाउट्स और जो क्यूरीज हैं जेई से रिलेटेड, RRB JE से, एग्ज़ाम डेट से, तो उसको सॉल्व करते चले। दोस्तों आइए सबसे पहले अपन बात करते हैं। दोस्तों ये मैंने आरआरबी की साइड से जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया था RRB JE जो डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट के लिए, देखिए junior engineer, junior engineer information technology, depot material superintendent, D M S, chemical and metallurgical assistant. दोस्तों इन पोस्ट के लिए जो आरआरबी ने ये जो एडवर्टीज़मेंट कितने 29 तारीख को पब्लिश किया था अपन सभी को पता है। आपने 2 तारीख से लेके 31 जनवरी के पूरे मंथ में इसके फॉर्म भरे और 31 तारीख को ये क्लोज हो गए दोस्तों। अब दोस्तों जो अपने काम की चीज़ है दोस्तों वो देखिए, फर्स्ट स्टेज कंप्यूटर बेस्ड है, जो फर्स्ट सीबीटी होने वाला है दोस्तों, इसमें क्या लिखा है, tentatively schedule during April and May 2019। दोस्तों अभी मंथ चल रहा है अप्रैल, और दोस्तों जो अधिकतर मैं जो नोटिफिकेशंस देख रहा हूँ, जो पिक्स देख रहा हूँ, जो इंटरनेट पे पढ़ रहा हूँ दोस्तों, उसमें लिख रहा आ, लिखा हुआ आ रहा है कि due to elections the RRB JE exam get postpone. दोस्तों दोस्तों ये बिल्कुल गलत और फेक न्यूज़ है दोस्तों। ये आरआरबी की साइड से दोस्तों ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया था और उन्होंने खुद मेंशन किया था दोस्तों कि टेंटेटिवली शेड्यूल ड्यूरिंग अप्रैल में। दोस्तों अभी तक अप्रैल का मंथ भी एंड नहीं हुआ है। और दोस्तों इसमें एक और बात कर लेते हैं अपन, एक पॉइंट और ऐड कर लेते हैं कि दोस्तों जो RRB ALP, दोस्तों RRB ALP और जेई दोस्तों इन दोनों का दोस्तों कोई वास्ता नहीं है, ये दोनों अलग अलग है दोस्तों। जो ALP का दोस्तों रिजल्ट इस बार कैंसिल हुआ है वो ड्यू टू कैंसिल, क्योंकि इस बार जो रिजल्ट आने वाला है वो एक्यूरेट आएगा। जो बहुत सारी गलती हुई थी, बहुत सारे जो क्वेश्चंस में मिस्टेक थी दोस्तों, उन कैंडिडेट्स के वो मार्क्स ऐड होके वापस उसे पब्लिश किया जाएगा। और जो मार्क्स के लिए आप रिप्रेजेंटेशंस भेज रहे थे ALP वाले जो कैंडिडेट्स थे, उनको इस बार रिजल्ट पॉजिटिवली मिलेगा। और जो CBT 3 के लिए वो प्रिपरेशन कर रहे हैं दोस्तों वो करते रहिए। और जो ये फेक न्यूज़ आती है दोस्तों कि एग्ज़ाम गेट पोस्टपोन, दोस्तों बिल्कुल भी नहीं दोस्तों। दोस्तों आपका जो फर्स्ट सीबीटी दोस्तों पता चले कि अभी अप्रैल के एंड में ही आपको एक कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने को मिल जाए और मई में आपकी एग्ज़ाम हो जाए।
दोस्तों एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन जैसे ही आएगा आपको उसके बाद प्रिपरेशन के लिए दोस्तों, इसलिए आप बिल्कुल आलतू फालतू बात पे न ध्यान देते हुए दोस्तों मुझे लगता है कि जो जिनका जो ड्रीम रहता है दोस्तों कि I have to become a engineer दोस्तों, तो उनको अच्छी सी प्रिपरेशन करनी चाहिए। और स्पेशली रेलवे सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी में दोस्तों आपको इंजीनियर बनने का मौका मिल रहा है दोस्तों, तो बिल्कुल भी इस अपॉर्चुनिटी को आप ग्रैब कीजिए, इसे मिस मत कीजिए। जैसे भी कोई सा एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा तो जो आपने वहाँ पे रजिस्टर्ड नंबर और आपका जो एक वैलिड ईमेल एड्रेस आपने वहाँ पे रजिस्टर्ड किया होगा दोस्तों, सबसे पहले आपको वहाँ पे आएगा, न कि इन वीडियो पे दोस्तों। या यूट्यूबर्स को वो ऐसा सेंड नहीं करते कि हम आपको सेंड कर रहे हैं आप उसको पोस्ट कीजिए, बिल्कुल भी दोस्तों ऐसा नहीं है। दोस्तों सबसे पहले जो मैसेज और ईमेल आएगा वो आपको ही आएगा कि डियर कैंडिडेट्स आपकी एग्ज़ाम इस डेट को है। तो दोस्तों आई थिंक मुझे लगा कि आपको बताना ये ज़रूरी है, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया, क्योंकि आप बिल्कुल भी कंफ्यूज ना होइए। कोई भी दोस्तों अभी तक ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं आया है कि जेई की क्या डेट है, बट दोस्तों आप अपनी प्रिपरेशन, अपना हार्डवर्क जो आप डेडिकेशन दिखा रहे हो वो दोस्तों आगे चलते रहिए। और दोस्तों एज सुन एज पॉसिबल उसकी डेट आ जाएगी। मैं भी आपको दोस्तों कंफ्यूज में नहीं रखना चाहता हूँ, एक गलत जानकारी देके। मेरे पास भी अभी तक कोई डेट नहीं है और ना ही कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है RRB JE के द्वारा। जैसे ही आएगा दोस्तों एज सुन एज पॉसिबल मैं उसको पब्लिश कर दूंगा। और दोस्तों मुझे पता है अभी भी आपके कुछ अगर डाउट्स होंगे, कुछ क्यूरीज होंगे दोस्तों, तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताएं। और दोस्तों बिल्कुल मैं ये नहीं कहूँगा कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें या ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों ये चैनल स्पेशली फ्रेंड्स आपकी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए बनाया गया है। अगर वो इन्फॉर्मेशन या जो हेल्प आप चाहते हो वो अगर आप तक पहुँच जाते, आपको मिल जाते, that is enough for me. तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you so so much दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।